बच्चों, आज हम जंतु और पादपों के अलावा कुछ ऐसे जीवों के बारे में बात करने वाले हैं जिन्हें हम अपने नग्न आंखों से नहीं देख सकते हैं, जिन्हें देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की आवश्यकता होती है। तो आप समझ ही गए होंगे कि मैं सूक्ष्म जीव यानी कि MICROBES की बात कर रही हूँ। सूक्ष्म जीव जैसे कि जीवाणु हैं, विषाणु हैं, नीलहरी शैवाल है, माइकोप्लाज्मा है, वॉल्वॉक्स है, एनाबिना, ये सभी को देखने के लिए हमें माइक्रोस्कोप की सहायता लेनी होती है। ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये सर्वव्यापी है, मतलब ये हर जगह पाए जाते हैं। जैसे कि ये मृदा में पाए जाते हैं, जल में पाए जाते हैं, वायु में भी ये उपस्थित होते हैं। बर्फ की परतों में कई मीटर नीचे तक ये जीवाणु उपस्थित होते हैं। और तो और जहाँ पर जीवन संभव नहीं है, मतलब जहाँ का तापमान 100 डिग्री सेल्सियस से भी ज़्यादा है, वहाँ पर भी ये जीवित रह लेते हैं और वहाँ पर भी ये पाए जाते हैं। इसके अलावा ये हमारे शरीर के अंदर में अन्य प्राणियों में भी ये सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं। और तो और जहाँ पर माध्यम अधिक अम्लीय है और अधिक क्षारीय है, ऐसे माध्यम में भी ये पाए जाते हैं। तो सूक्ष्मजीव हर जगह पर उपस्थित रहते हैं। लेकिन जब हम सूक्ष्मजीव का नाम सुनते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में ये आ जाता है कि जो सूक्ष्मजीव होते हैं ये बहुत ही हानिकारक होते हैं। हाँ, आप गलत नहीं है, बिल्कुल सही है, सूक्ष्मजीव बहुत हानिकारक होते हैं, लेकिन हानिकारक होने के साथ-साथ ये हमारे लिए लाभप्रद भी है। ये हमारे लिए कितने फायदेमंद है, इसे जानने के लिए ही आज हम पढ़ेंगे मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव, MICROBES IN HUMAN WELFARE. ये MICROBES को या सूक्ष्म जीवों को आर एच विटेकर ने जब पांच जगत वर्गीकरण दिया था तो उन्होंने सभी सूक्ष्म जीवों को जगत मोनेरा में रखा था। तो जगत मोनेरा में जो सूक्ष्म जीव उपस्थित है वो है जीवाणु, नील हरित शैवाल, माइकोप्लाज्मा। तो ये जितने भी सूक्ष्म जीव होते हैं जिन्हें जगत मोनेरा में रखा गया था, इनकी विशेषता ये होती है कि ये एक कोशिकीय होते हैं, प्रोकैरियोटिक होते हैं, मतलब इनके जो केंद्रकीय पदार्थ होते हैं ये केंद्र की झिल्ली से घिरे हुए नहीं रहते हैं। इसके अलावा इनकी कोशिकाओं में endoplasmic reticulum, mitochondria, Golgi body, ये सभी कोशिकांग नहीं पाए जाते हैं। मोनेरा जगत के कुछ जीव ऐसे हैं जिनमें प्रकाश संश्लेषी पटलिकाएं पाई जाती है, जिनके कारण उनमें प्रकाश संश्लेषण करने की क्षमता पाई जाती है। कुछ जीव मोनेरा जगत के ऐसे होते हैं जो वातावरण के नाइट्रोजन को नाइट्रोजनी यौगिकों में स्थिरीकृत करने की क्षमता पाई जाती है और इसी को हम नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं।
तो जगत मोनेरा के अगर हम जीवाणु की बात करते हैं, बैक्टीरिया की बात करते हैं, तो जो जीवाणु होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, ये भी एक कोशिकीय होते हैं, प्रो प्रोकैरियोटिक होते हैं। इसके अलावा इसकी जो कोशिका भित्ति होती है ये म्यूकोपेप्टाइड्स की बनी होती है और ये जीवाणु जंतुओं से ज़्यादा पादपों से समानता प्रदर्शित करते हैं। तो ये जो जीवाणु होते हैं ये अलग-अलग आकार के होते हैं, जैसे कि गोलाकार, दंडाकार या फ्लैजिला युक्त जीवाणु। तो सबसे पहले हम गोलाकार जीवाणु को देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं विभिन्न प्रकार के जीवाणु आपको दिखाई दे रहे हैं। तो गोलाकार जो संरचना, अगर ये सिंगल सेल है तब हम इसे मोनोकोकस कहते हैं। अगर दो एक साथ कोशिकाएं हैं तो ये कहलाती है डिप्लोकोकस। और अगर ये चार एक साथ हमको दिखाई देती है तब ये हो जाती है टेट्राकोकस बैक्टीरिया। और आपको दिख रही है चैन के फॉर्म में ये दिखाई दे रही है संरचना, तो अब इसे स्ट्रेप्टोकोकस कहते हैं। और ग्रुप में दिखाई दे रही है तो ये कहलाती है सार्सिना, बैक्टीरिया का सार्सिना ग्रुप। उसके अलावा अगर ये अंगूर के गुच्छे के समान आपको संरचना दिखाई देती है तब इस प्रकार के बैक्टीरिया को हम कहते हैं स्टेफेलोकोकस बैक्टीरिया। इसी प्रकार से आप देख रहे हैं यहाँ पर रॉड शेप बैक्टीरिया दिखाई दे रही है, सिंगल सेल है तो ये बैसिलस बैक्टीरिया हो गई। अगर दो एक साथ है तो ये डिप्लोबैसिलस हो गई। और आपको चैन के फॉर्म में दिखाई दे रही है तो ये कहलाती है स्ट्रिप्टोबैसिलस बैक्टीरिया। इसी प्रकार से ग्रुप में आपको दिख रही है, रॉड शेप ग्रुप में आपको दिखाई दे रही है बैक्टीरिया, तब इसे ये पैलिसेड कहलाती है। तो ये हो गए रॉड शेप बैक्टीरिया। अब हम ऐसे बैक्टीरिया की बात करते हैं जो थोड़ी स्पाइरल होती है, थोड़ी मुड़ी हुई संरचना आपको दिखाई दे रही है, इसको हम कहते हैं स्पाइरिलम। वैसे कॉमा जैसी जो संरचना दिखाई दे रही है ये कहलाती है विब्रियो बैक्टीरिया। तो ये बैक्टीरिया के अलग-अलग रूप है, बैक्टीरिया के अलग-अलग टाइप्स हैं। ये जो बैक्टीरिया होती है, जैसे कि मैंने कहा कि हम इन्हें नग्न आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन अगर हम इन बैक्टीरिया को पोषक माध्यम में ऊतक संवर्धन विधि के द्वारा गुणन कराकर कॉलोनी के रूप में इसे हम देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप पेट्री डिश में देख रही है कॉलोनिया, ये बैक्टीरिया की कॉलोनी है, तो इसे एक पोषक माध्यम में उगाया गया है। तो जब इसे पोषक माध्यम में उगाते हैं तो बैक्टीरिया को जब अनुकूल परिस्थिति मिलती है तो ये जो बैक्टीरिया की कोशिका होती है ये विखंडित हो जाती है, इनमें द्विखंडन होता है, जिससे एक कोशिका से दो कोशिकाओं का निर्माण होता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये द्विखंडन विधि को दिखाया जा रहा है बैक्टीरिया की। अब ये एक कोशिका है बैक्टीरिया की, जिसमें आपको कोशिका भित्ति दिखाई दे रही है, अनुवांशिक पदार्थ डीएनए दिखाई दे रहा है। जब इनमें द्विखंडन होता है, द्विखंडन मतलब जब कोशिका खंडित होती है दो कोशिकाओं में, तब ये कैसे होता है, अलैंगिक प्रजनन कैसे होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जो एक कोशिका है धीरे धीरे ये इलोंगेट हो रही हो रही है, बड़ी हो रही है, इसका जो डीएनए है वो भी क्या हो रहा है, विभाजित होना शुरू कर देता है। फिर धीरे धीरे एक कोशिका से दो कोशिकाओं का निर्माण होता है और इसी को हम द्विखंडन विधि कहते हैं। तो अनुकूल परिस्थितियां निर्माण करके हम बैक्टीरिया को कॉलोनी के रूप में देख सकते हैं। तो पांच जगत में आर एच विटेकर ने इन जीवों को रखा था, लेकिन अब मैं ऐसे जीव के बारे में बात कर रही हूँ जिन्हें इन पांच जगत में नहीं रखा गया। इस जीव को जीव और निर्जीव के बीच की कड़ी मानते हैं। मैं बात कर रही हूँ विषाणु या वायरस की। विषाणु ये पृथ्वी पर उत्पन्न होने वाली पहली जीव संरचना है, क्योंकि इनमें जीवन के लक्षण पाए जाते हैं। लेकिन ये जब इन्हें जीवित कोशिका मिलती है तो जीवित कोशिका के अंदर में ये परजीवी के समान व्यवहार करते हैं और जीवित कोशिका के बाहर में ये निर्जीव रासायनिक पदार्थ की तरह रहते हैं। तो वायरसेस जो होते हैं इनमें जेनेटिक मटेरियल, अनुवांशिक पदार्थ डीएनए और आरएनए के रूप में उपस्थित रहता है और ये अकोशिकीय होते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ वायरस की संरचना यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है, जैसे कि पॉक्स वायरस। यहाँ पर देख रहे हैं आप पॉक्स वायरस। इस पॉक्स वायरस के द्वारा, ये ऐसा वायरस है जिससे स्मॉल पॉक्स नामक संक्रामक रोग होता है, जिससे त्वचा पर गोल लाल चट्टे उभर कर आ जाते हैं और ये पॉक्स वायरस की वजह से होता है। इसके अलावा दूसरा वायरस यहाँ पर आप इसकी संरचना देख सकते हैं, ये है पैरामिक्सो वायरस या जिसे हम मम्प्स वायरस कहते हैं। ये मम्प्स वायरस क्या करता है, ये हमारी सलाइवरी ग्लैंड और पैरोटिड ग्लैंड को संक्रमित कर देता है, जिससे ये जो बीमारी जब फैलती है तो ये छींकने से, हमारे कफ के द्वारा या खांसने से ये बीमारियां फैलती हैं। तो ये पैरामिक्सो वायरस है। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं एडिनो वायरस, ये श्वसनीय संक्रमण पैदा करता है ये वायरस। इसके बाद इन्फ्लुएंजा वायरस, उसके बाद आप देख सकते हैं बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज या जीवाणु भोजी, ये ऐसा वायरस है जो जीवाणु का भक्षण करता है। मतलब किसी, अगर हमको कोई हैजा, जैसे मान लिया जाए हैजा बीमारी हुई, तो बैक्टीरिया अगर हमारे शरीर के अंदर में है तो ये वायरस ऐसा है कि ये उस बैक्टीरिया को खा जाएगा, ठीक है। तो बैक्टीरियोफेज क्या कर रहा है, हम कह सकते हैं कि ये ऐसा वायरस है जो हमारी रक्षा कर रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हैं टोबैको मोजाइक वायरस, जो कि रॉड शेप वायरस है।
इस वायरस के द्वारा मुख्यतः प्लांट्स में ये बीमारी पैदा होती है और वो प्लांट है तंबाकू। तंबाकू के प्लांट में ये बीमारी पैदा होती है, जिससे जो तंबाकू की पत्तियां होती है वो रंगहीन हो जाती है, मोजाइक संरचना उसमें बनती है, इसलिए इस वायरस का नाम टोबैको मोजाइक वायरस है। इसके अलावा और भी वायरस है, जैसे पेपिलोमा वायरस है और हर्पीज वायरस है। हर्पीज वायरस से भी मुंह में और जनन अंगों पर घाव बन जाते हैं। तो ये अलग-अलग प्रकार के वायरस की संरचना आप देख सकते हैं। इसके अलावा बच्चों, वायरस से भी सूक्ष्म कण, ऐसे कण जो रोगजनक कण हैं, जो कहलाते हैं विरोइड्स या प्रायॉन्स। तो विरोइड्स जो होते हैं ये वायरस जैसे ही होते हैं, लेकिन वायरस से भी ज़्यादा सूक्ष्म होते हैं और विरोइड से भी ज़्यादा सूक्ष्म है प्रायॉन्स। तो दोनों में क्या अंतर है? तो जो विरोइड्स होते हैं, ठीक है, विरोइड्स में सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए होता है और ये ज़्यादातर जो विरोइड्स होते हैं ये पादप को संक्रमित कर देते हैं। और जब प्रायॉन्स की बात करती है तो प्रायॉन्स में आरएनए या डीएनए नहीं होता, इसमें सिर्फ प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। और प्रायॉन्स जो होते हैं ये इतने हानिकारक होते हैं कि ये एनिमल और ह्यूमन के जो हमारा तंत्रिका तंत्र है उसे संक्रमित कर देते हैं। तो मुख्यतः ये जो प्रायॉन्स होते हैं ये एनिमल्स को या जंतु को ज़्यादा अधिक संक्रमित करते हैं। तो बच्चों, ये सूक्ष्म जीव हम मनुष्यों के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है। हम हर रोज़ इन सूक्ष्म जीवों के द्वारा उत्पन्न उत्पादों का उपयोग करते हैं। आप इन उत्पादों को जानते भी हैं, जैसे कि दही है, डोसा, इडली, पनीर, चीज़, ये सभी जो उत्पाद है ये सूक्ष्म जीव की ही then है। तो चलिए हम जानते हैं कि दही का निर्माण कैसे होता है। तो दही कैसे बनाया जाता है? इसके लिए हमें दूध की आवश्यकता होती है। दूध को हल्का गुनगुना किया जाता है, हल्का गर्म किया जाता है। हमें दूध को बहुत ठंडा भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं करना है। इतना गर्म करना है कि इसका तापमान जो है वो 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे हो। अब इस दूध में हम थोड़ा सा दही मिलाएंगे। जब इस दूध में थोड़ा सा दही मिलाया जाता है तो हम इसे कहते हैं जामन, या दही किस रूप में मिला रहे हैं हम, निविष्ट द्रव्य के रूप में मिला रहे हैं। अब ये जो दही थोड़ा सा दूध में मिला रहे हैं, इस दही में असंख्य लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया उपस्थित है। फिर दही मिलाने के बाद इसे हम 4-5 घंटे के लिए रख देते हैं और फिर बाद में हम देखते हैं कि जो दूध था वो दही में परिवर्तित हो गया। तो कैसे हुआ होगा, ये लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया ने कैसे काम किया होगा, चलिए देखते हैं। तो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया में लैक्टो बैसिलस एसिडोफिलस बैक्टीरिया है और स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, ये बैक्टीरिया यहाँ पर काम करते हैं। कैसे? सबसे पहले दूध में जो लैक्टोज शर्करा है वो लैक्टिक अम्ल में बदल जाता है। कैसे बदलता है? यहाँ पर जो बैक्टीरिया है लैक्टोबैसिलस एसिडोफिलस, ये बैक्टीरिया क्या करता है, दूध के लैक्टोज शर्करा को लैक्टिक अम्ल में बदल देता है। और जो दूसरे बैक्टीरिया है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस, ये स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस दूध में जो कैसिन प्रोटीन उपस्थित है उस कैसिन प्रोटीन को स्कंदित कर देता है। स्कंदित कर देता है मतलब उसकी क्लॉटिंग कर देता है, या हम कह सकते हैं कि थक्का जमा देता है। तो दूध जो था वो थक्के के रूप में जम जाता है। तो ये किसके द्वारा हो रहा है? स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस के द्वारा। इस प्रकार से दूध से क्या बन गया है? दही बन गया है। अब ये जो दही बनता है ये हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है, क्योंकि इनमें विटामिन्स की मात्रा, विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा बहुत अधिक बढ़ जाती है और इसलिए हमारे स्वास्थ्य के लिए स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होता है। तो हमने देखा कि दूध से दही बना किनके कारण? सूक्ष्म जीव के कारण। अब हम बात करते हैं डोसा और इडली, जो हमें बहुत पसंद है, आप बहुत खाते होंगे। तो डोसा और इडली जो है इन्हें चावल के आटे को गीला करके या भिगा के बनाया जाता है। तो चावल के आटे को जब भिगा कर इन्हें रख दिया जाता है या पीस कर इन्हें रख दिया जाता है तो कुछ समय बाद उनमें किण्वन होने लगता है। ठीक है, तो किण्वन होने से वहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है, जिससे जो आटा है वो फूल जाता है और आटे के फूलने से हम इसे कहते हैं खमीर उठना। इसे कहा जाता है खमीर उठाना। तो आटा कैसा हो जाता है? ढीला हो जाता है, एकदम बहुत सॉफ्ट मुलायम हो जाता है, गीला हो जाता है। जब इसके बाद जब हम इससे इडली या डोसा बनाते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट बनता है। ठीक है, तो ये भी जो किण्वन हो रहा है, डोसा और इडली जो बन रही है, ये भी जीवाणुओं के, ये भी सूक्ष्म जीव के कारण ही बन रही है। अब हम बात करते हैं एक ऐसे उत्पाद की जो दक्षिण भारत के कुछ लोग भागों में इसे पारंपरिक पेय के रूप में उपयोग किया जाता है। मैं बात कर रही हूँ टोडी की। टोडी एक ऐसा पारंपरिक पेय है जिन्हें इन सूक्ष्म जीवों की सहायता से ही बनाया जाता है। जैसे यहाँ पर आप एक दृश्य देख रहे हैं, एक व्यक्ति साइकिल से जा रहा है और वह ताड़ के वृक्ष के ऊपर चढ़ रहा है, आप देख रहे हैं। अब ताड़ के वृक्ष पर चढ़कर ये क्या निकाल रहा है, उससे वो सैप निकाल रहा है, वो ताड़ के वृक्ष से उसको काट कर उससे रस निकाल रहा है। अब उसको एक बर्तन में उन, उसने जमा किया। अब जमा करने के बाद इसको रख दिया जाता है। कुछ समय बाद इनमें जब किण्वन होता है तब ये एक पेय पदार्थ बन जाता है, टोडी।
जो इन स्वास्थ्य के लिए भी बहुत अच्छा होता है, तो ज़्यादातर लोग दक्षिण भारत के इसको उपयोग करते हैं। इसके अलावा टोडी के अलावा किण्वन करके मछली का, सोयाबीन का या बांस के परों का किण्वन करके भी बहुत सारे पकवान तैयार किए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो टोडी का निर्माण हो रहा है वो भी कैसा हो रहा है, यहाँ पर किण्वन की प्रक्रिया हो रही है। तो किण्वन हम जानते हैं, फर्मेंटेशन हम जानते हैं, ये ऑक्सीजन के उपस्थित अनुपस्थिति में होता है। किण्वन हमेशा ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में होता है। तो जो टोडी का निर्माण हो रहा है ये भी किण्वन के द्वारा हो रहा है। ठीक है, इसी प्रकार से मछली का किण्वन करके, सोयाबीन और बांस के प्रहरों का किण्वन करके भी बहुत सारे पकवान तैयार किए जाते हैं और ये सूक्ष्म जीव की सहायता से ही होता है। इसके अलावा पनीर, पनीर एक ऐसा भोज्य पदार्थ है, ये बहुत प्राचीन भोज्य पदार्थ है जिसका उपयोग हम बहुत करते हैं, बहुत सारे डिशेस बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो पनीर भी कैसे बनाया जाता है, सूक्ष्म जीवों के प्रयोग से बनाया जाता है। अब हम विभिन्न किस्म के पनीर खाते हैं, इसकी जो गठन संरचना होती है, इनका जो स्वाद सुगंध होता है पनीर का अलग-अलग होता है। तो ये जो अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग किस्म के जो हम पनीर खाते हैं, इनके पीछे अलग-अलग सूक्ष्म जीव का योगदान होता है जिससे ये पनीर बनता है। तो चलिए हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्विस पनीर की या स्विस चीज़ की। इस पनीर को, इस चीज़ को आपने एक टॉम एंड जेरी कार्टून आता है उसमें देखा होगा। इस चीज़ को पकड़े हुए जिसमें बहुत बड़े-बड़े छेद होते हैं। अब इसमें बड़े-बड़े छेद क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ पर भी क्या हो रहा है, आ, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रही है, जिससे बहुत ज़्यादा मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनने से जो चीज़ है उसमें बहुत बड़े-बड़े छेद बन जाते हैं। तो यहाँ पर कौन सा जीवाणु काम कर रहा है? तो यहाँ पर जो स्विस पनीर है, यहाँ पर जो सूक्ष्म जीव, जो जीवाणु काम कर रहा है वो है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शार्मेनाई। ठीक है, तो स्विस पनीर जो कि बहुत हार्ड होता है, कठोर होता है और इसमें बहुत बड़े-बड़े छेद होते हैं, ये सूक्ष्म जीव जिनकी सहायता से ये बनता है वो है प्रोपियोनी बैक्टीरियम शार्मेनाई। इसके अलावा एक और पनीर, दूसरे पनीर के बारे में जानते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं रॉकी फोर्ट पनीर। अब ये जो रॉकी फोर्ट पनीर होता है ये बहुत ज़्यादा कठोर नहीं होता, लेकिन ठोस ही होता है, अर्ध ठोस होता है और ये एक कवक जो सूक्ष्म जीव है उनकी सहायता से बनता है। अब ये जो कवक है इसका नाम है पेनिसिलियम रॉकीफोर्टी। तो पेनिसिलियम रॉकीफोर्टी के द्वारा ये रॉकी फोर्ट पनीर बनता है। इसी प्रकार से कॉमिम्बर्ट पनीर, अब ये जो कॉमिम्बर पनीर है ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, कोमल होता है और ये भी एक सूक्ष्म जीव कवक है, इसकी सहायता से बनता है और उसका नाम है पेनिसिलियम कॉमिम्बर्टी। ठीक है, तो इनके जो नाम पड़े हैं ये बैक्टीरिया के कारण या कवक के कारण ही पड़े हैं। उसके अलावा हम देखते हैं लिमबर्गर पनीर, ये भी बहुत सॉफ्ट होता है और इसके पीछे जो सूक्ष्म जीव है वो है स्ट्रेप्टोकोकस लिक्विफेसियन। इस प्रकार से घरेलू उत्पाद में ये सूक्ष्म जीव हमारे बहुत काम आते हैं और इनसे बहुत सारे उत्पाद बनाए जाते हैं। अब हम बात करेंगे औद्योगिक उत्पादों में सूक्ष्म जीव, MICROBES IN INDUSTRIYAL PRODUCTS। तो हम घरेलू उत्पाद में सूक्ष्म जीव कितने हमारे लिए लाभदायक है वो तो देख चुके, लेकिन जब उत्पादों को बड़े स्तर पर बनाया जाता है, बड़ी-बड़ी मशीनों में, बड़े-बड़े बर्तनों में जब इन उत्पादों को बनाया जाता है, तब वहाँ पर ये सूक्ष्म जीव कैसे काम करते हैं और कहाँ-कहाँ पर ये न, आ, काम आते हैं, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले डेयरी उद्योग में, तो जितने भी डेयरी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, डेयरी उत्पादन होता है, ये सभी सूक्ष्म जीव की सक्रियता के कारण होता है। जैसे कि दही है, मक्खन है, घी है, छाछ है, ये सभी को बड़े स्तर पर बनाया जाता है। ठीक है, तो हम जानते हैं कि जो दूध से दही बनता है, इसके लिए जो जीवाणु जिम्मेदार होता है वो होता है स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस और लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया। और स्ट्रेप्टोकोकस लैक्टिस की अधिक सक्रियता से ही छाछ का निर्माण होता है। इसी बैक्टीरिया की सहायता से मक्खन और घी का निर्माण भी किया जाता है। इसके अलावा लैक्टोबैसिलस लैक्टिस की सहायता से पनीर का निर्माण किया जाता है। हमने देखा कि अलग-अलग स्वाद और सुगंध के पनीर, पनीर बनाए जाते हैं, उसके लिए अलग-अलग बैक्टीरिया की सहायता से ये बनते हैं। इसी प्रकार से लैक्टोबैसिलस वल्गेरिस और स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलस, ये बैक्टीरिया का क्या करते हैं, दूध को योगर्ट में बदल देते हैं। योगर्ट मतलब मीठी दही या श्रीखंड। तो मीठी दही और श्रीखंड का जब उत्पादन किया जाता है तो इन सूक्ष्म जीव की सहायता से किया जाता है। तो ये हो गए डेयरी उद्योग की बात। अब हम बात करेंगे रेशों की रेटिंग। तो रेशों की रेटिंग मतलब, अ, पौधे के तने के रेशों को क्या किया जाता है, जैसे कि जूट है, पटसन है, इनके पौधों के रेशे को पानी में अलग सड़ाकर अलग किया जाता है, रेशों को अलग किया जाता है और ये जो प्रक्रिया होती है इसी को हम रेटिंग कहते हैं। अब ये किसकी, कौन सा बैक्टीरिया की सहायता से किया जाता है, तो यहाँ पर जो बैक्टीरिया काम करता है वो है क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटेरिकम। तो क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटेरिकम की सहायता से रेटिंग की प्रक्रिया की जाती है और रेश, रेशे बनाए जाते हैं।
अब हम बात करेंगे चाय के निर्माण में, ठीक है। तो चाय के निर्माण के लिए भी अलग-अलग क्वालिटी की जो चाय हम पीते हैं उसके निर्माण के लिए भी ये सूक्ष्म जीव की सक्रियता बहुत ज़रूरी होती है। तो यहाँ पर जो सूक्ष्म जीव काम करते हैं वो है माइक्रोकोकस कैंडिडस जीवाणु। तो माइक्रोकोकस कैंडिडस क्या करता है, इन चाय की पत्तियों की क्यूरिंग की जाती है, इसकी सहायता से चाय की पत्तियों की क्यूरिंग की जाती है। अब क्यूरिंग क्या होता है, क्यूरिंग प्रोसेस में क्या किया जाता है कि चाय की जो पत्तियां होती हैं, क्योंकि ये गीली होती है, सॉफ्ट होती है, तो उनको सुखाया जाता है और सुखा कर जो पत्तियां हैं उनका कलर बदल जाता है, हरी नहीं रहती पत्तियां, उनका कलर बदल जाता है और उसके बाद पत्तियां जो होती है उसकी जो सॉफ्टनेस है वो कम हो जाती है, पत्तियां थोड़ी सी हार्ड या कठोर हो जाती हैं। तो ये जिस बैक्टीरिया की सहायता से किया जाता है वो होता है माइक्रोकोकस बैक्टीरिया और इसी को हम क्यूरिंग कहते हैं। इसी प्रकार से तंबाकू का अगर उत्पादन करना है तो तंबाकू के उत्पादन के लिए भी तंबाकू की पत्तियों की क्यूरिंग की जाती है, मतलब उनको भी सुखाया जाता है और सुखा के करके फिर तंबाकू का निर्माण किया जाता है। इस प्रकार से चाय के निर्माण में और तंबाकू के निर्माण में भी ये सूक्ष्म जीव बहुत ही लाभदायक साबित होते हैं। इसके अलावा चर्म उद्योग में, ठीक है, तो चमड़े जो होते हैं, चमड़े में जो रोम होते हैं, इन रोमों को हटाने हटाया जाता है। इसको हटाने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम टैनिंग कहते हैं। तो टैनिंग जब किया जाता है तो ये भी जीवाणु की सहायता से किया जाता है। तो चर्म उद्योग में भी ये जीवाणु की बहुत अधिक सक्रियता होती है। इसके अलावा बेकरी उद्योग में जितने भी बेकरी प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं, जैसे कि ब्रेड हम खाते हैं, पाव हम खाते हैं, ये भी इन सूक्ष्म जीव की सहायता से ही होता है। तो जैसे कि ब्रेड मान लीजिए बनाना होता है तो ब्रेड बनाने के लिए हम गेहूं के आटे का इस्तेमाल करते हैं। गेहूं के आटे को गीला करके उसमें थोड़ा सा ईस्ट मिलाया जाता है। ईस्ट मतलब कवक मिलाया जाता है। अब ये जो कवक इसमें हम मिला रहे हैं, ये कवक है सैकेरोमाइसिस सेरेविसी। इस कवक को थोड़ी सी मात्रा में हम इस गेहूं के आटे में मिला देते हैं। अब ये कवक क्या करता है, इस कवक के द्वारा कुछ एंजाइम स्रावित होते हैं, जैसे कि अमाइलेज, जाइमेज, माल्टेज। जब ये एंजाइम इसके द्वारा स्रावित होते हैं तब ये ग्लूकोज को, मतलब क्योंकि आटा है, आटे में स्टार्च है, ग्लूकोज है, ये ग्लूकोज को इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित कर देते हैं। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बन रही है, मतलब यहाँ पर किण्वन हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनने के कारण ये जो आटा होता है ये फूल जाता है, ठीक है, और ढीला हो जाता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है और मुलायम हो जाता है। और इसी कार्बन डाइऑक्साइड की सहायता से जितने भी बेकरी प्रोडक्ट्स हैं, या चाहे पाव की बात कर लीजिए, ब्रेड की बात कर लीजिए, ये सभी सूक्ष्म जीव की सहायता से बनाए जाते हैं।
इसके बाद अब हम बात करेंगे मादक पेय पदार्थ की। सूक्ष्मजीव की सहायता से मादक पेय पदार्थ या जिसे किण्वित पेय या अल्कोहलिक बिवरेजेस भी कहते हैं, भी बनाए जाते हैं। तो इसे बनाने के लिए, क्योंकि इसको औद्योगिक स्तर पर बनाया जाता है, तो इसे बनाने के लिए बड़े-बड़े कंटेनर, बड़े बर्तन की आवश्यकता होती है और इस बड़े बर्तन को हम किण्वक या फर्मेंटर कहते हैं। तो इन बड़े बर्तनों में क्या किया जाता है, ग्लूकोज का कोई भी एक स्रोत डाला जाता है, उसमें सूक्ष्मजीव की सहायता से किण्वन कराकर ये शराब बनाई जाती है। तो मादक पेय पदार्थ मतलब शराब, जैसे कि बियर है, वाइन है, विस्की, रम, ब्रांडी, ये सभी मादक पेय पदार्थ होते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया कि ग्लूकोज का एक स्रोत चाहिए, तो ग्लूकोज का स्रोत हम जानते हैं कि फल जो होते हैं, फलों से भी शराब बनाई जाती है, जैसे कि अंगूर। उसके बाद माल्टीकृत धान्य जैसे कि गेहूं है, जौ है, इनसे भी शराब बनाई जाती है। तो इनमें क्या कराया जाता है, किण्वन कराया जाता है। इनमें अवायवीय शोषण होता है सूक्ष्म जीव की सहायता से। ये सूक्ष्म जीव है कवक, जिसका नाम है सैकेरोमाइसिस सेरेविसी। ये क्या करेगा, किण्वन करेगा, जिससे ग्लूकोज जो कि खाद्य पदार्थ है वो अपघटित होगा, जिससे अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड बनेगी, और जो ग्लूकोज है वो किस में बदल गया, अल्कोहल में, तो क्या बन गई, शराब बन गई, अल्कोहल बन गया। इस प्रकार से ये मादक पेय पदार्थों को इन कंटेनर में किण्वन कराकर प्राप्त किया जाता है। तो आ, तो हम दो प्रकार की शराब देखते हैं, एक होती है आसवन करके बनाई जाती है और कुछ शराब होती है वो बिना आसवन के बनाई जाती है। तो आसवन करके जो शराब बनाई जाती है जैसे कि रम, ब्रांडी, विस्की, ये ऐसी शराब है जिन्हें आसवन के द्वारा बनाया जाता है। और बिना आसवन के जो शराब बनाई जाती है वो है बियर और वाइन। ठीक है, तो ताकि इनमें अल्कोहल की सांद्रता ज़्यादा रहे इसलिए इनका आसवन किया जाता है। तो इस प्रकार से मादक पेय पदार्थ सूक्ष्म जीव की सहायता से बनाए जाते हैं। और एक उत्पाद है प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक्स को भी सूक्ष्म जीव की सहायता से जब बनाया गया था तो ये बहुत बड़ा योगदान माना गया था उस समय 20वीं शताब्दी में। एक बहुत बड़ी खोज मानी गई थी जब एंटीबायोटिक का निर्माण हुआ था। तो तो ये एंटीबायोटिक या प्रतिजैविक हम किसे कहते हैं? तो एंटी जो कि ग्रीक भाषा से लिया गया शब्द है, एंटी का मतलब होता है खिलाफ और बायो का मतलब होता है जीवन, मतलब जीवन के खिलाफ, लेकिन हमारे जीवन के खिलाफ नहीं, सूक्ष्म जीवों के जीवन के खिलाफ।
मतलब ऐसे सूक्ष्म जीव जो रोग उत्पन्न करते हैं, जो रोग पैदा करते हैं, उनके जीवन के खिलाफ एक ऐसा रासायनिक पदार्थ है प्रतिजैविक जो उनके जीवन को नष्ट करता है। और ये जो प्रतिजैविक बनाई जाती है ये भी सूक्ष्म जीव की सहायता से ही बनाई जाती है। तो सबसे पहला जो एंटीबायोटिक बना था ये हम सब जानते हैं कि वो था पेनिसिलिन। ठीक है, तो सबसे पहला जो एंटीबायोटिक बना था वो था पेनिसिलियम। अब पेनिसिलियम जो बना था ये एक ऐसी घटना थी, एक ऐसा हादसा था जो शायद नहीं बनाना चाह रहे थे, लेकिन वो एंटीबायोटिक बन गई थी। ठीक है, पेनिसिलियम। अब ये आ, कैसे बनी इसके बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि प्रतिजैविक जो शब्द है ये 1942 में वॉक्समैन नामक एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इस शब्द को दिया था। उन्होंने प्रतिजैविक बनाई नहीं थी, लेकिन इस शब्द को प्रतिपादित उन्होंने किया था वॉक्समैन ने। तो ये बात है, ये घटना उस समय की है 1928 में। 1928 में जब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एक प्रयोग कर रहे थे, किस पर? स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया पर एक प्रयोग कर रहे थे। तो जब इस पर काम कर रहे थे उन्होंने क्या किया था, पेट्री डिश में इन प्लेट्स पे उन्होंने इन बैक्टीरिया को उगाया था, इनको ग्रो किया था, इनकी वृद्धि कराई थी इन प्लेटों पे। तो उन्होंने ये देखा कि जैसे उन्होंने तीन प्लेटें ली और दो प्लेट पर उन्होंने देखा कि जो स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया है ये वृद्धि कर रहा है, लेकिन एक प्लेट उन्होंने देखी उस पर स्टेफिलोकोकस बैक्टीरिया ठीक से वृद्धि नहीं कर रहा था। तब उन्होंने सोचा कि यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है कि यहाँ पर वो बैक्टीरिया जो है वृद्धि नहीं कर रहा है। तो बाद में जब उन्होंने उस पर और अध्ययन किया तो उन्होंने पाया कि वहाँ पर जीवाणु की बजाय मोल्ड का उत्पादन हो गया है। और ये जो मोल्ड का उत्पादन हो रहा है, इस मोल्ड के द्वारा, जो कि एक प्रकार का कवक ही है, उस मोल्ड के द्वारा एक रसायन स्रावित हो रहा है जो है पेनिसिलियम। और ये जो मोल्ड थी जिससे ये पेनिसिलियम रसायन स्रावित हो रहा था, वो मोल्ड का नाम था पेनिसिलियम नोटेटम। तो पेनिसिलियम नोटेटम से पेनिसिलिन रसायन स्रावित हो रहा था और ये पेनिसिलियम रसायन क्या कर रहा था, स्टेफिलोकोकस जीवाणु की वृद्धि को रोक रहा था, और जिस वजह से वो जीवाणु वहाँ पर वृद्धि नहीं कर सका और उनको दो प्लेटों में जो रिजल्ट दिखाई दे रहा था वो तीसरी प्लेट में नहीं दिखाई दिया। तब उनको पता चला कि अच्छा, ये जो पेनिसिलिन रसायन है ये एक प्रकार का एंटीबायोटिक है, एक प्रकार का प्रतिजैविक है जो पेनिसिलियम नोटेटम नामक कवक से इसका निर्माण हुआ है और जो बैक्टीरिया की वृद्धि को रोक रहा है।
फिर बाद में चैन और फ्लोरे नामक जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने पेनिसिलियम को एक बहुत ही प्रभावशाली और शक्तिशाली एंटीबायोटिक के रूप में सामने लाया और द्वितीय द्वितीय विश्व युद्ध जब हुआ था और घायलों को क्या किया गया, इन पेनिसिलियम दवाई को दिया गया, एंटीबायोटिक को दिया गया, घायलों का उपचार किया गया।
उसके बाद 1945 में।
चैन और फ्लोरे को नोबेल पुरस्कार मिला उनकी इस उपलब्धि के लिए कि उन्होंने बताया कि जो पेनिसिलियम है ये बहुत ही शक्तिशाली और प्रभावशाली एंटीबायोटिक है। इसके बाद बहुत सारे और एंटीबायोटिक की खोज हुई।